हेड्लाइन्स के प्रायोजक हैं L.I.C. of India जिन्दकी के साथ भी, जिन्दकी के बाद भी प्रिवक्ष के निशाने परमोगी सरकार कहां लोडबदी पर छोपीदारों ने देश के साथ गदारी की तो दूस्ट्स फटारों ने अर्वाद भी, जिन्दकी बाद प्रोवा फुर्भई वर्टूकी में अल्साइडा और आईयस करते हैं कि आप अजए तर्फ रहा है ड़ी तर्फ तर्फ फुटाव थाउचे ने यह है टो अजब लो आफ्सानि एंपर हमना प्रेंट में जाना सब्सक्राइब और शिवराजी नियुक्ति को कहा बढ़ता थारे जर्ण नविश्वर को ले इती हुनिया बग्ता बढ़ता नवश्कार मैं हो शेफ आलिया आप देख रहे हैं दखाली उजब सब्सक्राइब से पहले विपक्षी पाथियों नूर्बंदी को लेकर चुनाओं से पहले मुदी सरकार को घिरने के लिए नोडबंदी को लेकर विपक्षी पार्टियों ने साज़ा प्रिस कॉंफेंस की इस प्रिस कॉंफेंस में कॉंग्रेस के कपिल सिबल, रनभी फूर्जेवाला, एहमत पटेल, गुलाम नभी आजाद, मलेक अरजुन खडगे, राज़त के मनोज जह, शरत ज्यादब शामिल हुए यहां नेताओं की तरफ से एक वीडियो दिखाया गया, कपिल सिबल ने कहा कि कुछ चौकीदारों ने देश की साथ जबदारी की है, और आम जनता की जेप से पैसा छेन लिया है पर इस कॉनसेंस में एक वीडियो दिखाया गया, जिसमें दावा किया जा रहा है, कि पत्रकारों ने मिलकर नोडबंदी पर एक विशेश जांच की है, और उन्होंने कहा कि नोडबंदी के कारण देश की जीडीपी पीशे चली गई, किसानों को नुकसान हुआ, छोटे का इनों के अंदर दो इंपुट दिले हैं, इनने कहा गया है कि भारत में से तो यहुदी थनों को निशाना बनाया जा सकता है, खुफिया रिपोर्ट में बताया गया है कि आतंकी हमला करने के लिए गाड़ी या चाकू का इस्तमाल कर सकते हैं, खुफिया एजेंसियों ने अ बदला लेने के लिए आई-एस और उससे हमदर्द यूज ना बना रहे हैं, यह मामला न्यूजिलेंड के क्राइस्ट चर्च में कुई गुलाबारी में पच्चास लोगों की मौत का बदला लेने के लिए किया जा सकता है, बताते चलें कि इस मामले को 19 साल के आउस्ट्रि सब्सक्राइब का स्टार प्रचारकों की सूची में सिध्धू का नाम हटा दिया है कॉंग्रेस नेताओं का मानना है कि सिध्धू के आने से कॉंग्रेस को नुकसान होगा स्टार प्रचारकों की सूची में नया नाम रिटार्ड ब्रिगेडियर प्रदीप यादव का जोड़ दिया गया है जि इसमें मुख्यमंत्री भूपेश बगेल के अलावा मंसी टीए सिंग देव तामर द्वच साहूर रविंद्र चौबे मुहम्मद अगपर गुरू रुद्र कुमार डॉक्टर शिफ कुमार डहरिया डॉक्टर प्रेम साइस सिंग जैसिंग अगरवाल अनिला बोंडिया शर्मा डॉक्टर चंदन यादव अरुन उम्राव नितिन राउत हर्मन सिंग शुष्मिता देव वा केशव चंद्र यादव शामिल है कोब्रा बटालियन में मंगलवार सुभा सुख्मा जिले के दीमापूरम इलाके में लक्सली कैम पर हमला किया इस हमले के बाद चांद चांद पूले की नापज़ इस मुड़िड के बारे में एस पी नकसल शलप सिना ने चार नकसली के शब मिलने की पुस्टी की है इनमें दो महिला और दो पुरुष नकसली है तो रश्यवलों को जानकारी मिली थी कि अलाके में नकसली ने अपना डेरा जमा रखा है जिसके इसके बाद नकसली घबरा कर फारिंग करते हुए जंगल की और भाग में रगे इसके बाद इस राकी की सर्चिंग शुरू की गई तो वहाँ चार नकसलीओं के शब और हथियार मिले कोबरा बटालियूं के जवानों ने जंगल में भागे नकसलीओं का पीशा किया और फि आप देख रहे हैं दखल्नीओ अब लाइफ की सेविंग्स करो इंशुरंस पाओ लाइफ है प्यारी सी जी लो हसी खुशी प्लानिंग करो अब लाइफ की सेविंग्स करो इंशुरंस पाओ एलाइसी के न्यू एंडॉर्मेंट प्लान में पाईए बचत के साथ सुरक्षा भी घर अपने खुश्या ले आओ आप देख रहे है दखल नियू भुपाल से कॉंग्रेस में लोगसभा के लिए पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजे सिंग को टिकेट क्या दिया सभी ने उन पर शब्दों के तीर चलाने शूब लिए कोई उनको बंटाधार रिटन के रहा है तो कोई कहता है कि पहले दिग्विजे में कमल के मज़े लिए अब कमल दिग्विजे के मज़े रहे है हाल ही में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंग दिग्विजे के सामने चुनाव लड़ने की बात को लेकर दिग्विजे को बंटाधार रिटन कहा और चुनाव में उनको चुनावती मानने से ही इनकार कर दिया था अब यह तो गो जाने कब किया कैसे किया क्यों किया लेकिन भारती जंता पारिटी के बाद भूपाल नहीं उनकी सो सीटें जीतने के लिए चुनाव गड़ेगी बाल सहित सारी सीटें हम जीते है बंटाधार रिटन है तो शिबाप्टिंग के सामने आज कोई चुनोती नहीं है भारती जंता पारिटी कंभीरता से चुनाव गड़ेगी वहीं बीजेपी के उपाद्यक्ष और विधायत रामिश्व शर्मा भी नहीं चूग रहे कहते हैं कि 2003 में अंधेरे में मद्रदेश का कारण दिग्विजय सिंग थे मजदूरों की मौत का का अग्षोड़ के बिविजे से शेक्षिक लेंद और खराब सडों का रह और कहरण डिग्विजय से अब कमल नाथ कमल की चाल चलकर दिग्विजय को बता दिया कि राजा सबक्येभी तो almost कि देगवें और यह्यां सब्सक्राइब कर यह जो इता मेरे टाइज करते हैं दुए गभीजैución जाएमानेकर बेतन बहुतres निकाले कारण दिग्विजे सिंग थे मजदूर के मौत के कारण दिग्विजे सिंग थे बन उंदोग के कारण दिग्विजे सिंग थे और बंटा धार भी दिग्विजे सिंग थे तो वो कौन से सरवत्र हैं और कौन से सरवदा हैं और मद्व परदेश को पूरा याद है कि दिग्व लिए हैं थोड़ा हमको भी ले लेनी तो हुआ है तेज रफता ट्रक जैसे ही अन्यंत्रित होकर पेड़ से टकराया उसमें आग लग गई इस आग में ड्राइवर जिन्दा ही जल गया ब्रग ड्राइवर की पहचान नहीं हो पाई है प्रत्यक्ष दर्शी के मताबिक तेज रफता ट्रक अन्यंत्रित होकर सड़क से नीचे उतर गया और सीधे एक पेड़ से जाटकराया टकर इसी जबरदस्त थी कि एक जोरदार विसफोट हुआ और ट्रक में आग लग गई इस दोरान ड्राइवर को ट्रक से बाहर निकालने क का मौका ही नहीं मिल पाया और जल जाने की वज़ा से उसकी मौत हो गई फाइब इग्रेट जब तक घटना इस्ताल पर पहुची तब तक पूरा ट्रक धूरू करके जल चुका था माना जा रहा है कि वे नशे की हालत में था पूर मुखमंकरी बीजेप्यू पाध्याग शिवरा सिंग चौहान ने कहा तो दस दिन के अंदर मुखमंकरी बदल देजेगे इस हिसाब से अब तस दस मुखमंकरी प्रदेश में बदल देना कहा है पूर मुखमंतरी बीजेप्यू पाध्याग शिवरा सिंग चौहान ने कहा मद्द्परदेश के किसानों के साथ धोका हुआ है उन्हें ठगा गया है मद्द्परदेश के अलावा 36 गड़ो राजस्थान में भी किसानों का कर्ज माफ नहीं हुआ है जब भी चुनाव आते हैं तो कौंग्रेस और राहूल गांदी जूट बोलते हैं वो बड़े बड़े वादे करते हैं लेकिन उसे निवाते नहीं आजादी कीबात कंगरेसी सरकार कई सालों तक रही है कंगरेस की सरकार में इंदरा गान्दी ने कहा था कि गड़ी पताओ लेकिन अब तक गरीबी नहीं हटी है यह कंगरेसी है जो हमेशा जुट बोलती है मृद्प्रदेश की जनता तो यह समझ गई है काट की हंडी कोई बार बार थोड़ी चड़ती है एक बार चड़ गई अब देख लिया कर्जमाफी नहीं देख लिया बेरोजगारी भत्ता नहीं मिला सारे वाहितें उनके जूटे से सदू है तो झंता इस सच को समझ गई है मद्व प्रदेश मेरी अज पूरी में भी समझाएंगे बी अधैर我们 कांगरेश सरकार के acaba प्रदेश में दीन रीयल अंधोईय जोजना बंद करने पर मुर्पन्ति शिवरा सिर्चुहान ने कहा कि मद्य प्रदेश में चलने वाली हर जन कलिया और योजना को आज बंद किया जा कॉंगर्स सिर्व एक ही जोईना प्रदेश में चला रही है। ट्रांसपर उद्योग की तरफ हलगव ढूल रहे है। आचार सहीता लगने के बाद भी ट्रांसपर के प्रदेश हो रहे है। वही निविधाएं और टेंडर निकल रहे है। कॉंग्रिस का विकास से कोई लिना देना नहीं है, बस जैसे तैसे सरकार चलती रहे. टकल नहीं है, बस जीवन भी मादवारा बचत क्यों करें? ये बचत के साथ जोखिम भी कवर करता है, ये कंपलसरी और सिस्टमाटिक सेविंग्स के साथ बचत प्रदान करता है, ये कर्ज वगरा के रूप में लिक्विडिटी देता है, इन्हें कोलाटरल सेक्यारीटी के अब तक जो कुछ किया है उनके नाम पर हम वोट मांगे। योगी ने कहा कि मोदी ने जो किया वह देश हित में कोई नेता नहीं कर सकता इस सभा को मुख्मत्री योगी के आलावा हेमा मालनी ने भी संबोधित किया। हेमा मत्रा से दूसरी बार चुनाव रड़ रही हैं। उन्होंने कहा कि हम इस तुनाओ को लेकर बहुत गंभीर हैं और अपने कामों को लेकर हम आम जनता की बीच जाएंगे। प्रजवासी बीच जो पुला है उसके लिए बहुत खुशी है। और मेरे साथ की सभी मेरे बार की जनता पाटी के अमरे वरिश्टन एता और सभी लोग मेरे साथ में हैं। और प्रजवासी मेरे साथ मुझे पूरा यकीन है। और उसके आशरवास से विर एक और बार आप सबके साथ मिलकर खाम करने का अवसर मिल रहा है। तो मुझे पूरा यकिन ये भी है कि इस पार जो चुनाओ होगी उसमें बहुत महनद भी करेंगा। आप लगने के दौरान लोगों ने कई बार दंकल विवाक्त है। पूरान लोगों ने कई बार दंकल विवाक्त भी इवाक्त है। गराना दुकान में आग शॉट सर्कृट की वजह से लगी थी हग तो तब हुई जब आग लगने के दौरान लोगों ने कई बार दंकल विवाक को फोन लगाया लेकिन संपर्क नहीं हुआ। आखिरकार लोगों ने खुद ही आग को बुझाने का प्रयाश्रू कर दिया। काफी देर बाद दंकल की गाड़ी पहुची तब तक पूरी दुकान जलकर स्वहा हो चुकी थी। मुख्यमंत्री भूपेश बगेल और पूर्व मुख्यमंत्री रमान सिंग अपने अपने प्रत्याश्यों का नावांकर अंदाक्री करवाने चब्दल प्रकुषे। रमन ने सभी 11 सीटे जीतने का दावा किया वही बगेल में चौकीदार पर निशाना करता। पूर्व मुख्यमंत्री बीजेपी नेता डॉक्टर रमन सिंग लोगसभा प्रत्याशी वैदुराम कश्यप का नामांकर दाखिल करवाने जग्दल पूर पहुचे। उन्होंने दंतेश्वरी माता मंदिर में पूजा की और फिर बैदुराम कश्यप का नामांकर जमा करवाया। इस मौके पर रमन सिंग ने कहा मोधी के नाम और काम पर जंता वोट करेगी और 36 गड़ की सभी 11 सीटे बीजेपी जीतेगी। अब स्भी अमारे फरेरी कार्वाचाओं परेदी नामंकर के लिए आठ्यारी हो रहली के तैयारी है। और वहाया हूँ बेदुराम पर्ण श्ब्जी के नामंकर के लिए हुमारे इकरम पसेंज़जी। पुरी टीम जिलाद के पुरी टीम के साथ वाज नमुनार होगा और मातर श्या शिरुवाद लिए हैं कि आज सुरुवाद यहां से कर रहा है तो ग्यारा में ग्यारा लोग समासी भारती जित्ना पार्टी के पित्जासी जित्या और मुझे वरोसा है मुझे मंत्री बूपेश बगिल कॉंड्रेस उमिद्वार दीपक बैच का नामांकन दाने के लिए तरफ जहां रमन सिंग वैदुराम कश्यप का नामांकन फॉर्म जमा करवा रहे थे वहीं मुझे मंत्री बूपेश बगिल कॉंड्रेस उमिद्वार दीपक बैच का नामांकन दाकिल करवा रहे थे मुझे मंत्री बगिल के निशाने पर चौकिदार रहे उन्होंने कहा बीजेपी को समझा गया है कि अब उनके लिए 36 गड़ में कुछ नहीं बचा है चौकिदार के लीचेश बूपर को पाने केले कौंगरेस 80 चोटी का जोर लगा रही है वहीं बीजेपी ने अपने सांसद रहे व्यक्ति पर दाव ना खेलते हुए वैदुराम कश्यप पर दाओं खिला है बीजेपी के सर्वे में 36 गड़ में सभी सांसदों के जीतने के आसार ना के बराबर हैं यहीं वज़ा रही कि बीजेपी को सांसदों के टिकेट काटने पड़े पूर्वर शिक्षा मंत्री आदिवासी मेता किदार कश्यप ने फिर अपने बोल जिए और कॉंग्रेस अध्यक्ष राहू गांधी पर निशाना खागा कहा कि मोधी भी कुछ करें तो सबसे ज्यावा तकलीप पाकिस्तानियों को होती है और देश में कॉंग्रेसियों को केदार कश्यप इतने पर भी नहीं रुखे यह भी कहडाला कि राहूल केरल गया पाकिस्तान में जाकर सरकार बना ले जग्दलपूर में भाजपा प्रत्याशी वैदुराम कश्यप का नामांकन भरने से पहले एक आम सभा के दौरान जनता को संबोधित करते हुए केदार कश्यप ने राहूल गांधी पर निशाना साधते हुए कहा वो अमेठी हारने वाला है अब वो केरल जाएगा मैं तो कहता हूँ तू केरल क्या पाकिस्तान चला जा पाकिस्तान में सरकार बना के बता तेरे समर्थक तो वही पर है तेरे नेता तो वही है क्योंकि हमा मगर सवाल यह उत्ता है कि क्या भाशा की मर्यादाओं का उलंगन उचित है क्या राजनीती का इस्तर इतना गिर चुका है क्या है और दूसरा हमारे अंडोस्ताण में कांग्रेशियों को दुख होता है कि कांग्रेशियों सुम्हों कालते हैं पाकिस्तान ले जाओ ये मज़म से अगर करता हूं कि विद्ध के बड़ेक के बार जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहिए दखाली आप देख रहे हैं दखल नियूद आइस क्रीम काईगी आइस क्रीम ये है डबल आनंद पहला आनंद पॉलसी टर्म के अंद पर मेचौरिटी क्लेम का पूरा भुक्तान और दूसरा आपके अपनों के लिए लाइफ कवर की पूरी रकम बिना किसी प्रीमियम के LIC न्यू जीवन आनंद आनंद ही आनंद कमनात सरकार चाहे जितने वादे कर ले लेकिन किसान कर्ज माफी योजना में हो रही गडबड़ी नकार नहीं सकते कॉंग्रिस विधायक संजय यादव किसान खुदकुशी मामने में भाजपा के निशाने पर आ गए हैं गौरतलब है कि किसान ने कर्ज माफी ना होने से दुखी होकर खुदकुशी का प्रयास किया था किसान भूपत सिंग लोधी की हालत अब खत्रे से बाहर है वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्षर के किसान से मिलने के बाद कॉंग्रिस विधायक संजय यादव ने किसान पर छूट बोलने के आरोप लगाए थे जिसके बाद भाजपा युवानेता सोनू बचवानी ने एक आडियो मेडिया को सौपते हुए संजय यादव पर आरोप लगाया कि वह किसान पर दवाब डाल रहे हैं कि वह कर्ज माफी ना होने के कारण खुदकुशी करने की बात से पलट जाए को अपका जो भी कर्ज है जो खीदी कर्ज बदेगा लोग सवा चुनाओं के बद आपको अपको भी जो और खुर सम्झें कि में ली जी कि व्रूद में कोई बात कही ही नहीं है मैंने सिर्फ अबनी बात रखी गगा जो परसां थे सिलिए यह अश्वा है उस पर मैं श्यव जिने वाद बोली है हमारी मदद कर रहे हमारे साथ है यह तो मैं बोलूँगा ने कि आपको बयान भी तो आपको चेंज रहना पड़ेगा जब तो मैं आप ब्रयांचान जी करने वाली तो कोई बात ही नहीं ना तर दो गलत है आप चारे एक साथ खाए नहीं बिलकुल नहीं तो मैं बात नहीं ऑपने तो आप समझ रहे हैं आप जो आप कोशित लगे आप इञ वहाई नहीं है तो आप कुछ कर रहे हो तो फर मैं आगे हमें हैं तो हचीज में मैं आपको साथ खाला च्पर देया है अश्ताल से लीकर आपको कर्ज है किस थीती का मैं उसको निल अब होने वाले थे आपका कर्च्च माप नहीं हुए है पिताजी ने मुझसे इस बारे में पूछा था कि क्या कोई मैसेज आया था तो मैं में लिखा था कि अभी आपका कर्च्च वह माप नहीं हुआ है ते ओला पारी के कारण जो मेरी फदल थी उसको भी बहुत नुकसान उस दिन वो खेट गए थे उन्होंने खेट देखा वहां से बापस आने के बाद उन्होंने बरकी मैं जिसा पॉइजन ले किया था तो वह परेशान हो गया और इसी तनाव के चलते आत्मघाती कदम उठाया कॉंग्रेस सरकार के जूटे वादों से किसान दुखी है इसके बाद प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंग्ग ने उससे मिलकर मदद का आश्वासल दिया मदद प्यदेश की पूरी सरकार नशे में खुथ है और किसान को बताती है कि वह नशे में नशे में था तबी उसमें जहर पिया लेकिन आपने देखा कि उननसे पिता जी ने ने कोई नशा नहीं किया हुआ था जो उनके हां फसल जो है फसल जो होगी थी चने की वो चने की फसल पुरी बरबाद हो गई उस बरबादी की वज़े से जो है किसान बहुत हताज थे उन्होंने आत्मात्या करने का प्रयास किया बगवान की कृपा से वो बज गए लेकिन इसके बाद भी कॉंग्रेस के लोग कॉंग्रेस की सरकार ने और कॉंग्रेस के विधायक जो फ्रित्र किया मुझे जगता है बहुत अशोबनी है कॉंग्रेस के बरगी विधायक संजय यादव ने सरकार के जूट पर पड़दा डालने के लिए किसान पर आरोप लगा दिया कि उसके परिवार में विवाद और नशे में खुदकुशी करने का प्रयास किया गया जबकि है सरासल जूट था किसान के बेटे ने भी कॉंग्रेस विधायक पर बयान बदलने के लिए दवाब डालने के आरोप लगाए उससे एक आडियो क्लिप मीडिया को दी और जिसमें विधायक संजेई आदव का गुर्रा उस पर बयान बदलने का दवाब डाल रहा है बयान बदलने के बाद विधायक द्वारा किसान के इलाज का ख़र्च उठाने की बाद भी की जा रही थी रंग पंच्मी के बाद चार दोस्त बान में नहने गए थी नहते नहते सभी दोस्त गहरे पानी में चले गए और डूब में लगे जब कोई कुछ समझ पाता तब तक बहुत देर हो चुकी थी तीन की मौत हो गई उनका चौथा साथी यश्राज दिखे तब बच गया मरने वाले युवकों की उम्र 25 साल बताई जा रही है मरतकों की शिनाक्त साजापुर निवासी गौरव गोगुज दीपक जाधव और सावन बैरागी के रूप में हुई हाथसे की खबर लगते ही पुलिस और इस्थानी लोग मौके पर पहुँचे गोता खोरों ने बांध में उतर कर युवकों की तलाश शुरू की काफी मश कर ने राजजनगर से ललपूर गाउंद कर्वारन लगातार बढ रहा था जिसकी जानकारी में सापकारी बिभाılmış कि आपको बता सब्स आ कारूबार क Though क LAUER को आदिको कर दीकर अदीकरी शेलेज जयन वाउन की टीम ने अंजाम दिया लगबल सब्तर हमें खाली पाव मिले देड़ सो धक्कन मिले तीन चार खाली ड्रम मिले जिन में मिलकी टॉंटियां लगी हुई है इसमें आरोपी कोई नहीं मिला क्योंकि प्रपरटी में ताहा लगा हुआ था और इसकी बेवशन जारी है इस संबंद में प्रपरटी के स्वामी और प्रपरटी के आसपास के लोगों से लगातार पूछताच की जावेगी और आरोपियों की चान्मिन की जावेगी राजनन गाउन लोगसभा से कॉंग्रिस प्रत्याशी भूलाराम साहु ने अपना नामांकन दाखिल किया नामांकन भरने के बाद कॉंग्रिस प्रत्याशी भूलाराम साहु ने कहा कि राश्ट्रे मुद्धों के अलावा इस्थानियों मुद्धों को लेकर वे जन्ता के बीच जाएंगे उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक मामले की जाच करवाय जाने की भी बात कही देखिए मैंने आज तो नामंकन भरा है कारकरताओं में उस्सा है मद्धाता बहुत उस्साहित है देखिए ओ बहुत बड़ा बुद्धा है और बुद्धा को देखिए और बुद्धा को निशित रूप से जाच कराकर उसमें कारवाई करने की प्रयास करेंगे नमस्कार बहरन समाचा में मुलाहिम सिंह को इस्टार प्यचार को लिस्ट रही है खेल दी वादे भी चुनाओं जीते थे वादे बाप की दोधर रहा हुँ बहुत बुरा आल हो रही है और मुलाहिम जीं का कहना यह बुआ के चक्कर में आ लड़का बुआ जाना क्या का सिखा रही है यह बहुत है पोटर राही हुँ पर समाज वादी पाड़ी इन्होंने ख सब्सक्राइब करेगा हमारी पाड़ी जोइन कर ली कॉंग्रेश अपना चोह दिल ने और वह दूतर दिन लगी कि हमने तो नहीं करी और मैं बता रहा हुँ इनके लटके-जटके समझ में नहीं आते बता रहे हुँ हां कल दिली में मनोज किवारी के साथ बैटी मिली इनका सब्सक्राइब करने वाली इनके जटके-बटके होते हैं इनके चकर में मत पढ़ा हुआ है चुनाओं में चब्वीस लाख बोटल तुम बोटल सुनके तुमारा दिमाग है वहीं जाता है वह तो बाद में मिलेंगी भाईया यहां पर लगाने पढ़ती है नहीं लगाने प सब्सक्राइब करने लगाने चले जाओं लगाना पढ़ती है उनको कुछ नहीं हो रहा है उनका कोई स्टेट्मेंट बगएर आए नहीं बतारे हुआ है उतकता है उन्होंनों ने खुदी मना कर दिया हो कि हमें नहीं लटना चुनाओं मना हो गया बहुत चुनाओं लड़ कि अब इनको लग रहा है उनको तो गवराट हो रही है लेकर दूसरी स्टेट्में चुहां कहन रहे हैं वह बंटाथ हर रेटन अमेकर रेटन तुम कहे रहा है कि रेटन आ गए उनको परे चुराओं में बदार बदार चल लिया है और मोजी सरकार ने ये किसानों को शेह ज इन्हों ने भी पकड़ लिया है जिनकी 6 अजाद थनका है उसमें 6 अजाद जोड़के हम पूरे साल बर के बाहत तर अजाद देंगी गरीबों को लुटाएंगे गरीबों को खाबिल नहीं बनाएंगे यह तो चल लिया है और IPL का युद्ध शुरू हो गया है बता रहा हूं वही हमारी इंटेलिएंट की खाबर आई है कि इससे ना ग्रेदु चल चकता है पूछो ग्रेद के चले का IPL मैं बता रहा हूं क्या होता कि जब IPL के में चाहते हैं उसी टाइम पर साथ बहु के सीरियल भी चलते हैं तो भ अच्छा तुम्हें जूड बोलना आता है फेकने वेंगना आता है वाशन वाशन देना आता है जनता को उल्लू बराना आता है यह नहीं आता तो तुम्हें आनी यह टोटल लवाल की टिकेट पकड़ो यह काफी दोवाई लिए जहा बागो यहांते मैं आ गया हमें क्या कर चला भाईए मैं भी जा रहे हूं ना वाशन प्राइब